पैकपार पंचायत में सरपंच पद पर पुनर्चुनाव कराना होगा। इंकलाब जिंदाबाद।
सीरियल मेरा नल था तो मोटरसाइकिल हो गया, जिनका मोटरसाइकिल था उसको नल हो गया।
सत्तर किलो के महिला हम चालीस किलो अभी वजन में है। खून पसीना जला करके हम जो है इलेक्शन ये जीते हैं, लेकिन हम लोग के साथ क्या गलती हुआ, हमारे साथ बीडीओ साहब ऐसा किया है।
बिहार में चल रहे पंचायत चुनाव में कई तरह की गड़बड़ियाँ सामने आ रही है। कुछ एक मामले तो पटना हाईकोर्ट तक पहुँच चुके हैं। उम्मीदवारों ने बैलेट पेपर में क्रमांक और चुनाव चिन्ह में गड़बड़ी के साथ ही चुनाव परिणामों की घोषणा में खामियों का आरोप लगाया है। ऐसे ही araria जिले के bhargama प्रखंड में पैकपार पंचायत में सरपंच पद के उम्मीदवार बैजनाथ मंडल ने बैलेट पेपर और फिर चुनाव के बाद परिणाम की घोषणा में व्यापक स्तर पर खामियों का आरोप लगाते हुए पटना हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की है। पैकपार पंचायत में सरपंच पद के लिए वोटिंग 29 सितंबर को हुई थी। इस पद के लिए सात उम्मीदवार मैदान में थे। इनमें से एक बैजनाथ मंडल भी थे। उन्हें निर्वाचन आयोग ने क्रमांक संख्या तीन और चुनाव चिन्ह नल दिया था।
मेरा नाम पहले जान लिया जाए सर, मैं बैद्यनाथ मंडल हूँ। मुझे चुनाव आयोग के तरफ से ये जो देख रहे हैं नल छाप मिला था क्रमांक तीन पर, और इसी का मैंने प्रचार प्रसार किया। ये देखिए सर, आप मेरा बैलेट का नमूना है सर, ये न, तीन क्रमांक पर है बैलेट, बैलेट में नल छाप, हमने इसका प्रचार प्रसार किया सर। लेकिन मतपत्र जो आया सर, मेरे जगह पर मोटरसाइकिल आ गया बैद्यनाथ मंडल के नाम, क्रमांक दो पर मेरा नाम चला गया और चुनाव चिन्ह हो गया सर मोटरसाइकिल छाप। नतीजा ये हुआ सर कि मतदाता दिग्भ्रमित हो गया और मुझे चुनाव में असफलता मिली। आप दूसरा उदाहरण सर देख सकते हैं कि जो तीन नंबर पर मैं था, क्रमांक तीन पर, उस जगह पर ये मोहम्मद तेतर जी का नाम दे दिया गया है, जिनका कि मोटरसाइकिल चुनाव चिन्ह है। इसका मतपत्र भी सर आप देख सकते हैं, मतपत्र का नमूना ये क्रमांक दो पर है। यही उलटफेर हुआ है सर, जिसके चलते हम चुनाव में पराजय का मुंह देखना पड़ रहा है।
बैजनाथ मंडल ने इसको लेकर तुरंत निर्वाचन पदाधिकारी को शिकायत की और वोटिंग रद्द करने को कहा, लेकिन उनका कहना है कि निर्वाचन पदाधिकारी ने इस पर कोई कार्रवाई नहीं की। वोटों की गिनती 2 अक्टूबर को की गई। पहले बताया गया कि बैजनाथ को 528 वोट और मोहम्मद तेतर को 1424 वोट मिले हैं, लेकिन बाद में निर्वाचन आयोग ने आंकड़ा जारी कर बताया कि बैजनाथ को 1344 वोट और मोहम्मद तेतर को पाँच सौ उनचास वोट मिले हैं।
वोटों के साथ राजकुमार ने सरपंच पद पर जीत हासिल की है। मंडल का सवाल है कि मुखिया पद के लिए कुल पाँच हज़ार छः सौ छियानवे वोट पड़े थे, जबकि सरपंच पद के लिए केवल चार हज़ार नौ सौ अट्ठावन वोट ही पड़े थे, तो बाकी सात सौ अड़सठ वोट कहाँ गए?
यहाँ के पदाधिकारी द्वारा हमारा कोई रिस्पांस जब नहीं लिया गया सर, तो मैं उच्च न्यायालय में जा कर के अपना रिट याचिका दायर किया हूँ और मुझे न्याय की प्रतीक्षा है और हम चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द पैकपार पंचायत में पुनः सरपंच पद पर चुनाव कराया जाए।
याचिका में उन्होंने अदालत से अपील की है कि वो निर्वाचन आयोग को पैकपार पंचायत में सरपंच पद पर हुए चुनाव को रद्द करने और चुनाव की नई तारीख घोषित करने का आदेश दे। इस मामले को लेकर अन्य उम्मीदवार मोहम्मद तेतर ने भी निर्वाचन पदाधिकारियों को चिट्ठी लिखकर वोटिंग रद्द कर नई तारीख का ऐलान करने की मांग की है। दूसरी ओर इसी ब्लॉक की शंकरपुर पंचायत में भी वोटिंग में गड़बड़ी की शिकायत आई है। आरोप है कि इस पंचायत के वार्ड नंबर 10 में ईवीएम में वार्ड सदस्य के नाम और चुनाव चिन्ह में उलटफेर हो गया था, तो इस वार्ड में वोटिंग कराए बिना ही परिणाम घोषित कर दिया गया। मुखिया पद के उम्मीदवार मोहम्मद इस्माइल ने पत्र लिखकर कहा है कि पूरे वार्ड में वोटिंग कराए बिना ही रिजल्ट घोषित कर दिया गया है, जिसके चलते वार्ड के वोटर मतदान के अधिकार से वंचित रह गए हैं। इसी पंचायत के मुखिया पद के उम्मीदवार नागेंद्र कुमार ने निर्वाचन अधिकारियों को पत्र लिखकर कहा है कि वार्ड नंबर 10 में ईवीएम में उम्मीदवार के नाम और चुनाव चिन्ह में गड़बड़ी की शिकायत किए जाने के बावजूद कोई कार्रवाई नहीं हुई, बल्कि उल्टे वोटरों पर चुनाव का बहिष्कार करने का आरोप लगाकर निर्वाचन पदाधिकारी ईवीएम लेकर चले गए। इस वार्ड में तकरीबन 800 के आसपास वोटर हैं जो वोट ही नहीं कर पाए। यहाँ मुखिया, जिला परिषद, पंचायत समिति और ग्राम कचहरी के सरपंच पद पर जीते उम्मीदवारों में जीत का अंतर बेहद कम है। इसलिए अन्य उम्मीदवारों का कहना है कि अगर 10 नंबर वार्ड में चुनाव हुआ होता तो परिणाम बदल सकता था। मुखिया पद पर जीते उम्मीदवार के वोट का अंतर केवल पचानवे है। नागेंद्र कुमार को 555 वोट मिले हैं और वो दूसरे नंबर पर रहे। जीते उम्मीदवार को 650 वोट मिले हैं। वहीं ग्राम कचहरी के सरपंच पद पर जीत का अंतर सिर्फ एक सौ अट्ठानवे वोट है। पंचायत समिति के पद पर सिर्फ 134 वोटों से कम के अंतर से जीत हासिल हुई है। जिला परिषद के पद पर भी 300 से कम वोटों के अंतर से जीत हुई है। नागेंद्र कुमार ने पत्र में लिखा है कि दोबारा वोटिंग न करवाना अधिकारियों के तानाशाही रवैये को दर्शाता है और ये लोकतंत्र पर आघात है।
उनतीस सितंबर को जो मतदान हुआ, उसमें वार्ड संख्या दस में वार्ड सदस्य का जो चुनाव चिन्ह था उसमें उलटफेर था। तो वार्ड सदस्य ने जब वो मॉक पोल करने गया सुबह में तो जिसमें उसका आना चाहिए था उसमें नहीं आ रहा था। इसके बाद उन्होंने मना किया वोटिंग करने से, क्योंकि छाप उल्टा आ गया था। तो काफ़ी देर तक लाइन में लोग खड़े थे। इसके बाद डीएम साहब को फ़ोन हुआ, वो लोग आए वहाँ पर ग्यारह बारह बजे के करीब। उसके बाद लोगों को समझा के बोले कि आप लोग वोटिंग कीजिए, मतलब ये वार्ड सदस्य का वोटिंग नहीं करने के लिए। तो लोग में अफरा तफरी मच गया कि हम लोग उस दिन का वोटिंग कैंसिल वहाँ का वोटर नहीं किए।
कैंसिल हो गया उस दिन का। हम्म।
डीएम साहब आके बोले या जो भी भरोसा दिए कि यहाँ चुनाव होगा, लेकिन हाँ वहाँ चुनाव,
वहाँ कैंसिल हो गया उसके बाद क्या हुआ?
उसके बाद वहाँ चुनाव ही नहीं हुआ। बोले अगले दिन वार्ड सदस्य का होगा, लेकिन वहाँ एक भी मत नहीं पड़ा। किसी पद के लिए छः पद में से किसी पद पर एक भी मत नहीं हुआ।
रीवोटिंग नहीं हो गया और काउंटिंग हो गया उधर।
काउंटिंग हो गया और रिजल्ट भी प्रकाशित हो गया है। वहाँ लगभग उस बूथ पे मुस्लिम मतदाता है 800 से ऊपर है, महादलित भी है उसमें। ये लोग अपना जो लोकतंत्र में अपना जो अधिकार है वोटिंग का, उससे वंचित रह गए और रिजल्ट प्रकाशित हो गया।
वहीं इसी प्रखंड की मनुलाह पट्टी पंचायत में ग्राम कचहरी के सरपंच पद की उम्मीदवार हलीमा खातून ने कहा कि वोटों की गिनती के वक्त उन्हें विजेता घोषित किया गया और बाद में परिणाम बदलकर किसी और को विजेता बना दिया गया। उन्होंने निर्वाचन पदाधिकारियों को चिट्ठी लिखकर कहा है कि वोटों की गिनती से पहले प्रत्याशी और प्रस्तावक को कोई सूचना नहीं दी गई और उनकी गैर मौजूदगी में ही वोटों की गिनती शुरू कर दी गई थी।
हम अंदर गए टेबुल पर पता करने के लिए, तो पता करते हैं तो कहता है कौन है, हलीमा खातून है। कहले हाँ, तो बैल छाप आप ही के था? तो हाँ सर। तो आप पहले मिठाई लेके आइए हर टेबुल पर, उसके बाद आपको रिजल्ट सुनाएंगे। हम कहले पहले रिजल्ट सुना दीजिए, जो मिठाई खरीदने में दिल लगेगा। तो बोला जाइए वो एक नंबर टेबुल पर। एक नंबर टेबुल पर गए तो बोलता है क्या हलीमा खातून आप ही हैं? कहलिए हाँ सर। मतलब पट्टी काउंटिंग हो गया? तो हाँ हो गया। कहाँ थे आप लोग? हम कहलिए अनाउंसमेंट नहीं किया आप लोग ने, अर्जेंट आया नहीं हम लोग आया। कल के नहीं आया, काउंटिंग हो गया है। हम कहलिए सर ये बात बताइए कितना वार्ड से कितना वोट हुआ है? बोला इतना फुर्सत नहीं है हम लोग को, लेकिन तुम जो है ना आ, तुमको वोट हुआ अट्ठाईस से, अट्ठाईस से मैं काट खोट के आपको बोकस पच्चीस से सतहत्तर पर आपका विजय हो गया है, आप मिठाई का डब्बा जल्दी लेके आइए। हम कहलिए आ, वो काउंटिंग मास्टर वहाँ तो हाँ, हाँ, एक नंबर पर।
ये कौन बोला आपको? अच्छा।
हम बोले कि जब पहले हमको रिजल्ट दिखा दीजिए थोड़ा, तब हमको यकीन होगा। तो उस कागज़ पर लिखल था कि हलीमा खातून जो है जे पाँच से सतहत्तर से विजय लिया है सरपंच से। तो हम बोले अच्छा ठीक है सर, ये लिख के हमको भी दीजिए।
अच्छा।
बोला पंद्रह मिनट आप रुकिए, सर्टिफिकेट आपको बी डी ओ साहब दे रहा है, आप टेंशन मत लीजिए। दो लेडीज़ पुलिस को था वहाँ पकड़ के बोला चलो पिंडाल, बोला इसको ले जाओ पिंडाल में। मेरे साथ मीडिया वाला गया, वहाँ बैठा के पिंडाल में जब मेरे नाम नंबर लिया, फोटो लिया, सब कुछ लिख लिया। और हम केवल बीस मिनट के बाद उठ खड़ा होकर के जब बी डी ओ साहब के पास जाते हैं, बड़े पदाधिकारी था बाहर में टेबल लगा के, उससे कहते हैं सर कहिए मेरा मेम साहब को सर्टिफिकेट देने के लिए। तो वो बी डी ओ साहब का आवाज़ मारा, गेट पर से बी डी ओ साहब कह रहा शांत होके बैठिए, हम सर्टिफिकेट के लिए यहाँ काम कर रहे हैं, दे रहे हैं। जब एक घंटा हुआ फिर एजेंट को भेजते हैं तो कहता है कि वो थोड़े जीता है, वो जीता है कांति देवी एक हज़ार वोट से आगे।
इस संबंध में जब मैं मीडिया ने बीडीओ रेखा कुमारी से संपर्क किया तो सवाल सुनकर उन्होंने कहा कि बड़े अधिकारी का फोन आ रहा है, इसलिए वो थोड़ी देर में बात करेंगी। बाद में कॉल करने पर उन्होंने फोन नहीं उठाया। ये सभी उम्मीदवार दोबारा वोटिंग की मांग पर अपने समर्थकों के साथ bhargama प्रखंड कार्यालय के सामने अनिश्चितकालीन धरना दे रहे हैं।
दोषी पदाधिकारी पर एफआईआर हो, दोषी पदाधिकारी पर कार्यवाही हो, दोषी पदाधिकारी पर कार्यवाही करो।